Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, power grid की ओर से सितंबर क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे। स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुका है। साथ में कंपनी की ओर से आ, देखा जाए तो यहाँ पे company ten rupees per equity, four rupees per equity share का इंटरिम डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया गया, जो कि छः दिसंबर तक पे कर दिया जाएगा इंटरिम डिविडेंड। और अगर हम बात करें आगे, अगर हम देखेंगे इसका फाइनेंशियल रिजल्ट्स को, तो पहले कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, हम लोग आ चुके हैं रिजल्ट्स में, करोड़ में नंबर्स है। इनकम है 11,530 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 11,257 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 11,349 करोड़ का इनकम था, जो कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, ईयर ऑन ईयर में दोनों में इनकम में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस sixty seven sixty nine hundred seventy seven crore का, पिछले क्वार्टर में 6688 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 7229 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year की एक्सपेंसेस क्वार्टर ऑन क्वार्टर में इंक्रीज, लेकिन ईयर ऑन ईयर में एक्सपेंसेस बहुत ही कम हुआ है, जिसके कारण प्रॉफिट बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ, जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 4515 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 4564 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 4095 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में गिरावट आई क्योंकि एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ था, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। यहाँ पे कंपनी का नेट प्रॉफिट अगर देखिएगा तो 3781 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3597 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 3650 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। ईपीएस 4.24 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एज इट इज सेम है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में इंक्रीज किया है। वहीं अगर हम सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो ट्रांसमिशन, कंसल्टेंसी, टेलीकॉम, इन तीनों से रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। रेवेन्यू भी अच्छी ग्रोथ हो रहा है, लेकिन यहाँ पे एक्सपेंसेस ज़्यादा होने के कारण प्रॉफिट में थोड़ी सी फॉल देखने को मिला है। वहीं अगर हम स्टैंडअलोन फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करें तो इनकम है इस बार का 11,205 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 10,888 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 11,003 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 6,743 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 6,502 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 6,992 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस बहुत ही कम हुआ, इसका प्रॉफिट बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ हुआ है। 4,462 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है, पिछले क्वार्टर में 4,385 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 4,011 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है, लेकिन नेट प्रॉफिट अगर देखिएगा तो कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है 3,833 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 3,542 करोड़ का, सितंबर 22 क्वार्टर में 3,651 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। ईपीएस 4.29 रुपीज़ का quarter on quarter year on year में इंक्रीज किया है। तो गाइस, कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट पेश किया है स्टैंड अलोन बेसिस पर, क्योंकि कंपनी का इनकम और प्रॉफिट दोनों में इंक्रीज किया। बस कंसोलिडेटेड का कंपनी का यहाँ पे प्रॉफिट भी इंक्रीज किया है स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों में। अगर हम प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट मार्जिन अभी देखने को मिल रहा है 34% का है। तो अब हम लोग यहाँ पे गाइस वीडियो को एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।